गुड मॉर्निंग बच्चों। तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास फर्स्ट में जो चैप्टर है उसका नाम है सेंटेंस। कौन सा चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं हम? सेंटेंस। सेंटेंस यानी वाक्य। सेंटेंस किसको कहते हैं भाई? वाक्य को कहते हैं। तो चैप्टर का नाम क्या हो गया? सेंटेंस। तो सेंटेंस की सबसे फर्स्ट में हमको आनी चाहिए डेफिनेशन, परिभाषा। सेंटेंस कहते किसको हैं और जो सेंटेंस है वो बनता कैसे है। और डेफिनेशन क्या है इसकी? A sentence is a group of words that make a complete sense. A sentence is a group of words <clears throat> that makes a complete sense. यानी शब्दों का सार्थक समूह क्या कहलाता है? सेंटेंस कहलाता है। अब सेंटेंस है उसकी क्या पहचान है? सेंटेंस कैपिटल लेटर से स्टार्ट होता है। ये सेंटेंस, ये sentence start with a capital letter. A sentence starts with a capital letter. ये सेंटेंस किससे स्टार्ट होता है? कैपिटल लेटर से। अब सेंटेंस में हमने देखा कि जो सेंटेंस होते हैं वो कई टाइप के होते हैं। सेंटेंस जो होते हैं वो कई टाइप के होते हैं। फॉर एग्जांपल के लिए, एग्जाम्पल के लिए देखिए, in the water, in the water. इस तरह का कोई आपको वर्डों का समूह दे रखा है, क्या यह सेंटेंस है भाई? नहीं, यह सेंटेंस नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसमें सब्जेक्ट भी नहीं है और शब्दों का जो सार्थक समूह है वो भी नहीं बन पा रहा है, तो ये क्या नहीं है? सेंटेंस नहीं है। सेंटेंस क्या होगा? There were frogs, there were frogs in the water, in the water. तो ये वाला हमारा सेंटेंस है और ये सेंटेंस नहीं है, इसलिए हम यहाँ पे ये टिक कर देंगे और यहाँ पे ये राइट वाला टिक कर देंगे। तो समझ गए ना? तो सेंटेंस किसको कहते हैं, क्या डेफिनेशन है सेंटेंस की? तो a sentence is a group of words that makes a complete sense, और ये sentence start with a capital letter. Sentence किससे स्टार्ट होता है? कैपिटल लेटर से स्टार्ट होता है। किससे स्टार्ट होता है भाई सेंटेंस? कैपिटल लेटर से। अब हमें use of full stop, sentence में ही है use of full stop, use of full stop, full stop का यूज, फुल स्टॉप का यूज हम कब करते हैं? Use of full stop, we use full stop, we use full stop at the end of a sentence, at the end of a sentence. जैसे ही सेंटेंस का एंड होता है तो हम किसका यूज करते हैं? फुल स्टॉप का यूज करते हैं। For example, for example, I am, I am Priya, ये सेंटेंस है और इसके लास्ट में हमें किसका यूज़ करना है? फुल स्टॉप का यूज़ करना है। तो किस तरह से यूज़ करेंगे? इसी सेंटेंस को जैसा वैसे लिखेंगे, I am प्रिया, और लास्ट में क्या लगाना है हमको? Full stop. तो ये किसका यूज हो गया? फुल स्टॉप का। ऐसे ही we will go to the park, इसी सेंटेंस को जैसा दे रखा है वैसा लिख देना है, बट उसके लास्ट में हमें क्या लगा देना है? Full stop. We will go to the park और फुल स्टॉप। तो we use full stop at the end of a sentence. Sentence के एंड में, लास्ट में हम किसका यूज करते हैं? फुल स्टॉप का यूज करते हैं। For example, I am Priya, I am Priya, और लास्ट में क्या लगा दिया? फुल स्टॉप लगा दिया। ऐसे we will go to the park, we will go to the park, और फिर क्या लगा दिया लास्ट में? Full stop. Sentence में ही हमने पढ़ना है यूज ऑफ क्वेश्चन मार्क। क्या पढ़ना है भाई? यूज ऑफ क्वेश्चन मार्क। जो क्वेश्चन मार्क है उसका यूज कब करते हैं, कहाँ करते हैं, उसकी क्या शर्त होनी चाहिए कि भाई यहाँ पे क्वेश्चन मार्क आ रहा है। Use of question, use of question mark. Use of question mark. We use a question mark. We use a question mark at the end of a sentence, at the end of a sentence, at the end of a sentence that asks something, that asks something. यानी we use a question mark at the end of a sentence that ask something. अगर सेंटेंस में कुछ पूछा जाता है तो वहाँ पे किसका यूज करते हैं? क्वेश्चन मार्क का यूज करते हैं। For example, can we go to, can we go to the pet doctor, the pet doctor, can we go to the pet doctor. अब हमको ये आना चाहिए कि अगर स्टार्टिंग में हेल्पिंग वर्ब, कौन सी वर्ब? हेल्पिंग वर्ब दे रखी है, तो हमें कुछ सेंटेंस के लास्ट में क्या लगाना है? क्वेश्चन मार्क लगाना है। अगर डब्ल्यू एच वर्ड दे रखा है तो भी क्या लगाना है? क्वेश्चन मार्क ही लगाना है। देखिए, can we go to the pet doctor, और क्या लगा दिया? Question mark. ऐसे ही is that a lion, इसी सेंटेंस को पुनः लिखेंगे, is that a lion और क्वेश्चन मार्क। तो क्वेश्चन मार्क का यूज कहाँ करना है हमें? अगर सेंटेंस में कुछ क्या किया जा रहा है, पूछा जाता है। अगर सेंटेंस स्टार्ट कैसे हो रहा है? हेल्पिंग वर्ब से।
तो हमें सेंटेंस के लास्ट में किसका यूज़ करना है? क्वेश्चन मार्क का यूज़ करना है। सो, सभी प्यारे बच्चे सेंटेंस को समझ गए होंगे कि सेंटेंस क्या होता है, सेंटेंस बनता कैसे है, इसी के साथ साथ फुल स्टॉप का यूज़ कहाँ करते हैं और इसी के साथ में जो क्वेश्चन मार्क है उसका यूज़ कहाँ करते हैं। तो आज की क्लास को हम यही ख़त्म करते हैं। So all of you thank you.